हेलो स्टूडेंट, मैं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल Diploma Lecture में। तो आज हम बात करने वाले हैं Slope And Deflection के पार्ट नंबर टू के बारे में, जिसमें हम Numericals पढ़ेंगे, देखेंगे किस प्रकार के Numericals हमारे जो एग्जाम्स आते हैं, सेमेस्टर एग्जाम्स होते हैं उसमें आते हैं, और उनके बारे में हम देखेंगे। और इसके पहले की वीडियोज़ में हमने आपको फार्मूला जो है, बाकी जो थ्योरी पार्ट है इस चैप्टर के, उनके बारे में हमने आपको अच्छे से बता दिया है। तो आज हम देखते हैं कि Numericals कौन-कौन से Numericals आते हैं, किस तरह तरह के Numericals आते हैं। उसमें से कुछ Numericals हम आपको आज सॉल्व करवाएंगे, बाकी जो Numericals हैं आपकी बुक में उसी के बेसिस पे सारे सॉल्व हो जाएंगे, आप आराम से सॉल्व कीजिएगा। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है, जो पहला न्यूमेरिकल आता है, पहला न्यूमेरिकल है, क्या कहता है वो हमारा कि कोई बीम है, ठीक है, कैंटिलीवर बीम है स्क्वायर शेप का, ये कोई बीम है कैंटिलीवर स्क्वायर शेप का, इसका बीम है ये, इसकी जो फ्री एंड है ये मान लेते हैं ए है, ये बी है, जो बी है ये फ्री एंड है, इस पर क्या पैंतीस किलो न्यूटन का लोड लग रहा है, और इसका जो स्पान दिया गया है ये दो मीटर दिया गया है, ठीक है, इसका जो स्पान दिया गया है वो दो मीटर दिया गया है, ठीक है, इसका स्पान दो मीटर दिया गया है, पैंतीस किलो न्यूटन का लोड लग रहा है फ्री एंड पे, और इसका जो यंग मॉडुलस दिया गया है, ठीक है, यंग मॉडुलस कितना दिया गया है, ये दिया गया है two into ten to the power five newton per M M square, ठीक है। और क्या दिया गया है, वाई की वैल्यू दी गई है, मतलब कि जो हमारा deflection है वो हमको यहाँ पे दिया गया है थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, जो deflection हमारा दिया गया है वो थ्री पॉइंट फाइव दिया गया है, यंग मॉडुलस हमारा two into ten to the power five newton per M M square दिया गया है, एल की वैल्यू हमारे पास दी गई है टू मीटर, टू मीटर को हम जब एम एम में चेंज करेंगे तो ये टू थाउजेंड हमारा हो जाएगा एम एम, ठीक है। और हमारे पास लोड डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास दी गई है पैंतीस किलो न्यूटन, इसको जब हम न्यूटन में चेंज करेंगे पैंतीस multiply by ten to the power three newton. ये इतने डाटा हमारे पास दिए गए हैं, हमको फाइंड आउट क्या करना है। ये हमारे पास स्क्वायर शेप का बीम था, इसको हमने इस तरह से बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसकी जो बीमा है, ठीक है, इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है ये हमको फाइंड आउट करनी है। तो इसमें लंबाई और चौड़ाई जो होगी हमारी बराबर होगी, इसलिए दोनों को हमने ए मान लिया है, इसी ए की वैल्यू हमको यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो अब हम फाइंड आउट करते हैं, कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले क्या हमारे पास फार्मूला क्या होता है कि ए एक्स बार अपॉन में ई आई, ठीक है, ई हमारे पास पता है, हमें पता है, आई हमें पता, आई हम फाइंड आउट करेंगे और ए फाइंड आउट करेंगे और एक्स बार फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। ये इतने डाटा हम फाइंड आउट करेंगे, फिर उसके बाद हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
या फिर हम ऐसे ही फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है। वाई बी पे, ठीक है, बी पे जो हमारा दिया गया है ये कितना दिया गया है, थ्री पॉइंट फाइव। तो वाई बी बराबर हमने पिछली वीडियो में क्या फार्मूला पढ़ा था कि जो फार्मूला हमने पढ़ा W L cube simply सब सॉरी कैंटिलीवर बीम के लिए हमने फार्मूला पढ़ा था कि W L cube upon three E I. तो एल की वैल्यू हमें पता है, डब्ल्यू की वैल्यू पता है, ई की वैल्यू पता है, आई की वैल्यू हमको नहीं पता है, तो आई की वैल्यू हम फाइंड आउट कर लेते हैं, उसके बाद इसी फार्मूले में रख देंगे तो हमारे पास निकल के आ जाएगा ए की वैल्यू, ठीक है। तो हम देखते हैं, पहले तो हम आई फाइंड आउट करेंगे। ये हमारे पास गिवन डाटा दिया गया है और ये हमको अब यहाँ से हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। ऐसे आप एग्जाम में भी लिखिएगा, सबसे पहले जो गिवन डाटा आपको क्वेश्चंस में दिया गया है उसको पहले आप लिख लिख लीजिएगा, जो भी जितना भी डाटा दिया गया है उसको लिख लीजिएगा, फिर आप एक तरफ से सॉल्व कीजिएगा कि क्या क्या हमारे पास है और क्या क्या नहीं है। तो आई हमारे पास नहीं है। आई क्या होता है हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फार्मूला क्या होता है कि बी डी क्यूब अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है। बी डी क्यूब अपॉन में ट्वेल्व ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फार्मूला होता है। तो बी हमारे पास ए है, डी भी हमारे पास ए ही है और ट्वेल्व अपॉन में ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा ए की पावर फोर अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है। तो ये हमारे पास आई की वैल्यू निकल के आई ए की पावर फोर अपॉन में ट्वेल्व, ए की power four I equal to A की पावर फोर अपॉन में ट्वेल्व निकल के आया। अब हमारा क्या ज्ञात करना है, वाई बी हमको दिया गया है कितना, थ्री पॉइंट फाइव दिया गया है, और फार्मूला हमारे पास क्या होता है three W L cube upon में थ्री ई आई, ठीक है। डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास thirty five multiply by ten to the power three और एल की वैल्यू टू थाउजेंड अपॉन में थ्री, ई की value two into ten to the power five और फिर आई की वैल्यू ए की पावर फोर अपॉन में ट्वेल्व, तो ए की पावर फोर ये हो जाएगा, ट्वेल्व हमारा ऊपर चला आएगा, ये ten to the power five है, ये थ्री और ये टू जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं कैलकुलेटर से अपने, ठीक है। तो देखते हैं ये कितना आएगा। इसको थोड़ा सा एक लाइन और बढ़ा लेते हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में और आ जाएगा, ठीक है। हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ये क्या हमारा यहाँ से निकल के आएगा, इसको हम यहाँ से कट करते हैं तो ये हमारा टेन हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा three point five equal to three fifty multiply by twelve upon में थ्री ए की पावर फोर। इसको क्या लिख सकते हैं हम, ए की power four equal to Three fifty multiply by twelve upon में three and multiply by three point four. तो <clears throat> इसको हम सॉल्व करते हैं कैलकुलेटर में। कैलकुलेटर आप साथ में लेके बैठिएगा तो ये हो जाएगा three fifty multiply by twelve और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा हमारे पास three multiply by three point five. तो ये हमारे पास कितना आएगा, ए की पावर फोर इक्वल टू निकल के आएगा हमारे पास चार सौ। ठीक है, ये ए की पावर फोर इक्वल टू हमारा चार सौ एम एम आ जाएगा। अब A equal to A square equal to ये हमारा कितना हो जाएगा रूट ऑफ चार सौ, ये कितना हो जाएगा हमारा कि ये एम एम की पावर फोर आएगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी एम एम स्क्वायर आएगा, मतलब कि एरिया ये हमारा निकल के आएगा ट्वेंटी एम एम स्क्वायर। ठीक है, तो हमको क्या फाइंड आउट करना था, यही हमको फाइंड आउट करना था। ए बराबर कितना हमारा हो जाएगा, यहाँ पे देख लेते हैं हम,
बहुत मुश्किल है। कितने साल
यहाँ पे हम्म एक चीज़ देखते हैं हम यहाँ पे, ये हमारा एक मिनट यहाँ से थोड़ा सा मिस्टेक है, इसको हम फिर से सॉल्व करते हैं। ये three five multiply by ten to the power three और एल का क्यूब है टू थाउजेंड का, ये क्यूब हमारे पास है और ये ट्वेल्व फिर है, ये हमारा three into two into ten to the power five और ये हमारे पास फोर, ए की पावर फोर। ठीक है, ये है। अब इसको हम यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ए की पावर फोर इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारे पास, ये थर्टी थ्री, ये, ये निकल के हमारे पास आएगा three into two ten two ten to the power five और मल्टीप्लाई बाय थ्री पॉइंट फाइव। ये जो हमारा थ्री पॉइंट फाइव है वाई बी की वैल्यू, ठीक है, ये हमारा इस साइड आ जाएगा और ए की पावर फोर है ये हमारा इस साइड आ जाएगा। तो जब हम निकालेंगे, ठीक है, ए की पावर फोर बराबर क्या हमारा आ जाएगा जब हम सॉल्व करेंगे इसको, तो हमारा sixteen multiply by multiply by कितना आएगा हमारा ten to the power eight आ जाएगा। ठीक है, इतना हमारा ए की पावर फोर निकल के आया। जब हम इसको A equal to find out करेंगे अपने कैलकुलेटर से तो ये कितना होगा हमारा दो सौ निकल के यहाँ से एम एम में आ जाएगा। ठीक है, ये हमारा दो सौ एम एम बीमा ए की वैल्यू निकल के आ गई। यही हमको क्या करना था, फाइंड आउट करना था यहाँ पे। ठीक है, एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कैसे क्या निकल के आया हुआ है।
हमारे पास डाटा क्या क्या दिया गया है, एल की वैल्यू दी गई है, ई की वैल्यू दी गई है, वाई की वैल्यू दी गई है और डब्ल्यू की वैल्यू दी गई है। ये चार वैल्यू हमारे पास दी गई है। हमको क्या फाइंड आउट करना है, हमको बीमा फाइंड आउट करनी है इसकी, ठीक है, बीमा फाइंड आउट करनी है। तो बीमा फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास क्या फार्मूला है, वाई बी इक्वल टू होता है फार्मूला डब्ल्यू एल की वन में थ्री ई आई। इसमें हमारे पास डब्ल्यू की, डब्ल्यू का मान है, एल का मान है, ई का मान है, आई का मान है, ठीक है, इस सबके मान हमारे पास है। तो आई, आई का मान हमारे पास नहीं था, लेकिन हमने आई का मान यहाँ पे फाइंड आउट किया क्या, एक पावर फोर अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है। अब सारे जो वैल्यूज हमारे पास इसमें हम रख देंगे तो यहाँ से हमारा एक पावर फोर इक्वल टू आ जाएगा sixteen into ten to the power eight और ए बराबर क्या निकल के आएगा टू हंड्रेड एम एम, ठीक है। तो ये हुआ हमारा पहला क्वेश्चन, ठीक है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, या फिर I hope कि आप सभी खुद से ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे और आपका आंसर भी आ रहा होगा, ठीक है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो ये हुआ हमारा पहला क्वेश्चन। अब हम देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू अब हम देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू हम क्या कहता है कि कोई दो मीटर स्पान का हमारे पास कोई बीम है, दो मीटर स्पान जिसका है वो हमारे पास बीम है, इस पे क्या पाँच किलो न्यूटन पर मीटर का क्या कोई लोड लग रहा है, मतलब कि कौन सा बीम हमारे पास, कोई कैंटिलीवर बीम है, पाँच किलो न्यूटन पर मीटर का लोड लग रहा है, ए हो गया, बी हो गया, और ये टू मीटर स्पान दिया गया इसका, और क्या दिया गया है हमारे पास, डायरेक्ट रिजिडिटी, ठीक है, सॉरी बेंडिंग रिजिड रिजिडिटी हमारे पास दिया गया है, ठीक है। बेंडिंग रिजिडिटी क्या होता है, ये हमने आपको बेंडिंग स्ट्रेस वाले चैप्टर में पढ़ा दिया था कि हमारा जो ई मल्टीप्लाई बाय आई होता है, ठीक है, ये हमारे पास बेंडिंग रिजिडिटी या फिर फ्लेक्सरल रिजिडिटी जिसको हम बोलते हैं वो होता है E upon E multiply by I. तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या दी गई है, two point five multiply by ten to the power twelve newton M M. ये इतनी वैल्यू हमारे पास दी गई है। हमें क्या Slope और Deflection फाइंड आउट करना है। तो slope and deflection find out करने के लिए क्या करेंगे हम, ठीक है, slope and deflection find out करने के लिए तो देखते हैं हमारे पास क्या फार्मूला होता है। पहले तो जो हमारे पास y की वैल्यू, ठीक है, y हमारा जो यूडीएल लोड के लिए हमने क्या पढ़ा था, यूडीएल लोड के लिए हमने पढ़ा था फार्मूला डब्ल्यू एल की पावर फोर अपॉन में एट ई आई, ठीक है। ये हमने फार्मूला पढ़ा था। तुम्हारे पास डब्ल्यू की वैल्यू है, एल की वैल्यू है, ई और आई की वैल्यू, ठीक है। ये सारी वैल्यू हमारे पास दी गई है, ठीक है। ये कैपिटल डब्ल्यू नहीं, ये स्मॉल डब्ल्यू, ठीक है। अब कैपिटल डब्ल्यू ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले <clears throat> कैपिटल डब्ल्यू हमारे लिए <clears throat> हमने आपको जो एस एफ डी और बी एम डी वाला चैप्टर पढ़ाया था, ठीक है, उसमें हमने आपको बताया था कि जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होता है, ठीक है, अगर कोई कैंटिलीवर बीम है और उस पर यूडीएल लोड लग रहा, उसके लिए जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट हमारा होता है ये कितना होता है, डब्ल्यू एल क्यू अपॉन में एट ई आई, ठीक है। सॉरी, ये अगर हमें कैपिटल डब्ल्यू यहाँ से फाइंड आउट करना है, ठीक है, पहले हम कैपिटल डब्ल्यू देख लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, small W multiply by length, ठीक है, ये हमारे पास कैपिटल डब्ल्यू हो जाएगा। तो स्मॉल डब्ल्यू हमारे पास पाँच है, पाँच किलोमीटर पर मीटर है, और लेंथ का कितना हमारे पास दो मीटर दिया गया है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। अब क्या करेंगे हम, हमारे पास क्या फार्मूला है, ये है डब्ल्यू एल की पावर फोर अपॉन में एट ई आई। अब क्या करेंगे, इसी फार्मूले में हम जितने भी डाटा हमारे दिए गए हैं सब हम पुट कर देंगे, तो हमारा वाई की वैल्यू निकल के आ जाएगा। तो डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास कितना है, फाइव हो गया और मल्टीप्लाई बाई टू हो गया, और क्या है, ठीक है, ये मीटर में दिया गया, ठीक है, मीटर में दिया गया, इसको हम क्या करेंगे, एम एम में चेंज करेंगे, ठीक है। एम एम में नहीं, एम एम में इसलिए नहीं चेंज करेंगे क्योंकि ये भी जो हमारे पास डाटा दिया गया है ये भी मीटर में है, मतलब सारे डाटा हमारे मीटर में है, तो जब आंसर आएगा वो भी मीटर में आएगा। इसको हम एक हज़ार से मल्टीप्लाई क्यों करेंगे, क्योंकि हमारा किलो न्यूटन में, इसको हम न्यूटन में चेंज करेंगे क्योंकि ये भी हमारा डाटा जो दिया गया है ये न्यूटन में दिया गया, तो इसमें वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई हमने कर दिया। और क्या किया हमने, एल की पावर फोर है, ठीक है, एल हमारे पास दो, तो दो क्या करेंगे, दो को हम एम एम में चेंज कर देंगे, ये दो हज़ार हो जाएगा पावर थ्री अपॉन में क्या हो जाएगा फिर एट ई आई, एट हो गया, और ई आई की वैल्यू हमारे पास कितना है, two point five multiply by twelve, ये हमारे पास हो गया ई आई की वैल्यू, ठीक है। ये न्यूटन पर एम एम स्क्वायर है, सॉरी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, इसको भी हमने M M square M M में चेंज किया, इसको भी एम एम में चेंज किया, और हम इसको अब सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं इसको, five multiply by two multiply by one thousand और multiply by two multiply by one thousand का स्क्वायर यहाँ से ये हो जाएगा, फिर divided by eight multiply by two point five multiply by ten to the power twelve, ठीक है। तो ये हमारा कितना निकल के आएगा, ठीक है, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा निकल के आएगा फोर एम एम, ठीक है। तो ये हमारा <coughs> सॉरी ये हमारा फोर एम एम निकल के आएगा इसका जो मान है, ठीक है। वाई बी की जो वैल्यू, मतलब कि इस पे जो डिफ्लेक्शन हमारा बी पे आएगा कुछ इस तरह से ये डिफ्लेक्शन आएगा, तो यही जो डिफ्लेक्शन ये हमारा आएगा यही हमारा बी की वाई बी इसी को हम बोल देते हैं, क्योंकि ये बी पॉइंट है इसलिए वाई बी बोल देते हैं। तो ये हमारा फोर एम एम का डिफ्लेक्शन यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे डिफ्लेक्शन हो गया। अब हम क्या करते हैं, इसी पे जो Slope है Slope भी फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। अब Slope देख लेते हैं, ये तो डिफ्लेक्शन हो गया। Slope के लिए हमारे पास क्या फार्मूला था, Slope के लिए फार्मूला था डब्ल्यू एल स्क्वायर अपॉन में सिक्स ई आई, ठीक है। ये हुआ डिफ्लेक्शन। अब Slope हम यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा इरेज करके इसको। थीटा क्या था हमारे पास, थीटा भी हमको फाइंड आउट करना है, तो डब्ल्यू एल स्क्वायर अपॉन में eight E I, sorry six E I है, ठीक है। डब्ल्यू की वैल्यू ये हमारे पास स्मॉल डब्ल्यू इंटू एल हो गया, तो five into two into one thousand और एल स्क्वायर मतलब कि टू थाउजेंड का स्क्वायर और फिर six into E, E I कितना दिया गया two point five multiply by twelve. जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा कितना निकल के आएगा, two point six into ten to the power minus three radian, ठीक है। ये हमारा <laughs> रेडियन निकल के आएगा, या फिर हम इसको लिख सकते हैं point zero zero two six radian. ये हमारा एक आंसर ये हो गया और दूसरा आंसर यहाँ पे ये हमारा हो गया। ये हमारा थीटा की वैल्यू हो गई और ये हमारा वाई की वैल्यू हो गया, ठीक है। तो I hope कि आप सभी को समझ में आया होगा। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट हो गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हम क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, अब तक तो हमने क्या किया, अब तक हमने क्या जो कैंटिलीवर हमारा बीम था, ठीक है, अब तक हमने कैंटिलीवर बीम के लिए क्वेश्चन सॉल्व किया। अब हम क्या करेंगे, जो सिंपली सपोर्टेड बीम होता है हमारा एसएसबी जो होता है, ठीक है, एसएसबी जो हमारा होता है, अब उसके लिए हम क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या हमारे पास होता है, <clears throat> पहला क्वेश्चन क्या हमारे पास होता है उसको देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको हम बोल देते हैं, ठीक है। एसएसबी का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और क्वेश्चन नंबर थर्ड ऐसे ही देखते हैं। तो इसके लिए क्या कोई फोर मीटर लंबा स्पान दिया गया है, ये कोई एसएसबी है, फोर मीटर लंबा स्पान है, ठीक है। ये फोर मीटर लंबा स्पान दिया गया है। और क्या कह रहा है कि जो बी के मान दिया गया है, बी बराबर चार एम एम दिया गया है, बी बराबर डेढ़ सौ एम एम, सॉरी डेढ़ सौ एम एम ये दिया गया है, ये वन फिफ्टी एम एम दिया गया है। डी का मान कितना दिया गया हमारे पास, टू फिफ्टी एम एम दिया गया है, ठीक है। और हमें वाई मैक्सिमम की वैल्यू दिया गया है कितना, बारह, और हमको थीटा की वैल्यू, मतलब हमारे पास डिफ्लेक्शन दिया गया, Slope हमको ज्ञात करना है। बी की वैल्यू दी गई है, डी की वैल्यू दी गई है, स्पान एल बराबर दिया गया है कितना, फोर मीटर, ठीक है। और ई की वैल्यू हमारे पास दी गई है कितना, six multiply by ten to the power six kilo newton per metre square. और डब्लू भी हमको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। ये दो डाटा हमारे पास नहीं पता है, ये और ये, और बाकी ये हमारे पास पांच डाटा दिए गए हैं, ठीक है। तो अब हम इसको भी देखते हैं किस प्रकार से फाइंड आउट करते हैं। तो हमारे पास बी दिया गया और डी दिया गया, मतलब कि आई हम फाइंड आउट कर लेंगे। बी डी क्यू वन में twelve, one fifty multiply two fifty का क्यूब अपान में ट्वेल्व। जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना निकल के आएगा, one point nine five three multiply by ten to the power eight M M की पावर फोर, ये हमारा आ गया। अब आई हमारे पास आ गया, ई हो गया, ठीक है। और क्या फाइंड आउट करना है हमको, वाई मैक्सिमम हो गया। मुझे वाई मैक्सिमम को पता है, ई पता है, आई पता है, तो हम डब्ल्यू की वैल्यू वहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। वाई मैक्सिमम हमने क्या पढ़ा था, सिंपली सपोर्टेड बीम और उस पर यूडीएल, सॉरी हाँ सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए हमने क्या फार्मूला पढ़ा था, ठीक है। और जो कंसंट्रेटेड लोड के लिए, पॉइंट लोड के लिए, वो हमने फार्मूला क्या पढ़ा था कि डब्ल्यू एल क्यू अपॉन में forty eight E I, W L Q upon में फोर्टी एट ई आई, ये हमने फार्मूला पढ़ा था वाई मैक्सिमम किस केस में, कि हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम था और उस पर पॉइंट लोड लग रहा था तब के लिए। तो वाई मैक्सिमम की वैल्यू ट्वेल्व हो गया, डब्ल्यू की वैल्यू हमको फाइंड आउट करनी है, एल की वैल्यू हमारे पास फोर मीटर मतलब फोर थाउजेंड एम एम, फिर फोर्टी एट ई की वैल्यू हमारे पास मीटर में दिया गया है ना, हम्म, तो इसको हम चार ही रखते हैं, हम्म, इसको हम चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। इसको हम चार हज़ार और ये जो हमारे पास ये डब्लू है इसको भी हम एम एम में चेंज कर लेंगे, न्यूटन में चेंज कर लेंगे, नहीं तो हमारा किलो न्यूटन में निकल के आएगा, ठीक है। और ये हमारे पास अड़तालीस हो गया। फिर ई की value six multiply by ten to the power six, ठीक है, टेन टू द पावर सिक्स है तो ये हमारे किसमें है, मीटर में, इसको एम एम में चेंज करेंगे तो टेन टू द पावर हमारा थ्री बचेगा। और क्या हमें आई, आई की वैल्यू चाहिए हमको one point nine five three into ten to the power eight. अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये क्या हमारा हो जाएगा, डब्लू बराबर क्या हमारे पास हो जाएगा twelve into forty eight into six into ten to the power three into one point nine three five multiply by ten to the power eight upon में ये हमारे पास हो जाएगा फोर थाउजेंड का क्यूब अपॉन में वन थाउजेंड। तो ये हमारा डब्लू का मान जो निकल के आएगा, ठीक है, जो डब्लू का मान निकल के आएगा ये ten point five five kilo newton, ये हमारा निकल के इतना आएगा डब्लू का मान, ठीक है। तो डब्लू का मान हमको तो ये तो पता चल गया डब्लू का मान। अब थीटा भी हमको ज्ञात करना है, ठीक है। थीटा ज्ञात करने के लिए जनरली से हमारे पास एक फार्मूला है, क्या फार्मूला है, डब्ल्यू एल स्क्वायर अपॉन में सिक्सटीन ई आई हमारे पास फार्मूला दिया गया, हम उसी फार्मूले रख के वो मान फाइंड आउट कर सकते हैं। क्या थीटा बराबर डब्ल्यू एल स्क्वायर अपॉन में सिक्सटीन ई आई, तो इसी में हम मान रख देंगे। ये दस दशमलव पाँच पाँच किलो न्यूटन दिया, इसको हम न्यूटन में चेंज कर लेंगे। एल फोर थाउजेंड का स्क्वायर हो जाएगा, फिर सिक्सटीन हो गया, ई के मान हमारे पास दिया गया six into ten to the power ये थ्री हो जाएगा। फिर क्या है हमारे पास आई, आई का मान one point nine five three to ten to the power eight. जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा निकल के आएगा point zero zero nine radian, ठीक है। ये हुआ हमारे पास डब्लू की वैल्यू और ये क्या हुआ हमारे पास Slope कितना आ रहा है, ठीक है। तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर नोट डाउन कर सकते हैं। तो आई होप कि स्क्रीनशॉट हो गया होगा। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। एक क्वेश्चन और हम देखते हैं।
I hope कि सारे क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ रहे हैं। अगर नहीं समझ में आ रहे तो एक बार फिर वीडियो को फिर से देखिए, ठीक है, आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे अच्छे से। और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमारे WhatsApp No. पर क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं, आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। आप इंतजार करेंगे, ठीक है, उसके बाद सोल्यूशन कुछ टाइम बाद आपको मिल जाएगा। अब जो चौथा क्वेश्चन, ठीक है, ये तो हमारा तीसरा क्वेश्चन हो गया, हम चौथा क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। चौथा क्वेश्चन समझ क्या कहता है कि कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है, उस पर डब्लू किलोन्यूटन का, ठीक है, डब्लू किलोन्यूटन पर मीटर का यूडीएल लोड लग रहा है, ठीक है। सिंपली सपोर्टेड ये कोई बीम होगी, फोर मीटर स्पान का है ये बीम, ये यूडीएल लोड लग रहा है कितना, ये लग रहा है बीस किलोन्यूटन पर मीटर का ये लोड लग रहा है। और ई की वैल्यू हमारे पास दिया गया है कितना, two into ten to the power five newton per M M square. और क्या दिया गया हमारे पास, आई की वैल्यू दी गई है, आई का मान कितना दिया गया है, five into ten to the power seven M M की पावर फोर। हमको फाइंड करना है थीटा और वाई, ठीक है, थीटा और वाई हमको फाइंड आउट करना है। ये इतने डाटा हमारे पास दिए गए हैं, तो हमको क्या क्या चाहिए, वाई फाइंड आउट करने के लिए क्या चाहिए, पहले तो इसका फार्मूला देख लेते हैं क्या होता है वाई फाइंड आउट करने के लिए। ये जो फार्मूला होता है, ठीक है, इसको दो तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। पहला तो ए एक्स बार अपान में ई आई करके, ठीक है, एक इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। और दूसरा हमारे पास डायरेक्टली फार्मूला क्या होता है, एक मिनट हम आपको बताते हैं। डायरेक्टली हमारे पास फार्मूला क्या होता है कि five upon three eight four multiply by W L cube, ठीक है, डब्ल्यू एल क्यूब अपान में ई आई। ये हमने आपको पिछली वीडियो में यह फार्मूला आपको बताया था वाई मैक्सिमम के लिए, ठीक है। आप चाहे इस फार्मूले से फाइंड आउट कर सकते हैं, इस फार्मूले से भी फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। डब्ल्यू की वैल्यू फाइंड आउट आपको करना पड़ेगा, यहाँ पे एल हमारे पास दिया, डब्ल्यू भी दिया गया है, एल भी दिया गया है, ई भी दिया गया है और आई भी दिया गया है। आपको इस फार्मूले से और आसानी हो जाएगी, इसलिए आप इस फार्मूले से सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो अब हम देखते हैं five upon three eight four multiply by W L cube upon में ई आई, ठीक है, फाइव अपान में थ्री एट फोर, डब्ल्यू की वैल्यू, ठीक है, डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास कितना दिया गया है, ये बीस दिया गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास स्मॉल डब्ल्यू का मान दिया गया है, स्मॉल डब्ल्यू का मान ट्वेंटी दिया गया है, पर मीटर। अभी हमने आपको पिछले क्वेश्चंस में क्या बताया कि ये हमारा स्मॉल डब्ल्यू का मान है, तो स्मॉल डब्ल्यू को जब कैपिटल डब्ल्यू में चेंज करेंगे तो उसके स्पान से उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये बीस है तो ये अस्सी हो जाएगा, ठीक है, अस्सी मल्टीप्लाई बाई वन थाउजेंड, और एल का वैल्यू हमारे पास फोर, ये क्यूब हो जाएगा, ठीक है, ये क्यूब हो जाएगा, और ई की वैल्यू हमारे पास दिया गया है कितना, two into ten to the power five, और मल्टीप्लाई बाई कितना जाएगा, five into ten to the power seven, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना निकल के आएगा, six point seven M M, कितना, six point seven M M, ये हमारे पास वाई मैक्सिमम की वैल्यू निकल के आ जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार क्या करेंगे, हमारे पास deflection के लिए फॉर ये deflection के लिए फार्मूला था, इसी प्रकार हमारे Slope के लिए फार्मूला होता है थीटा के लिए। थीटा मैक्सिमम क्या होता है हमारे पास, थीटा मैक्सिमम हमारे पास का, क्या फार्मूला होता है कि डब्ल्यू एल स्क्वायर अपॉन में forty eight sorry twenty four, twenty four E I, ठीक है, ये हमारे पास फार्मूला होता है। तो इसमें क्या करेंगे, हम मान रख देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा eighty multiply by one thousand, L की वैल्यू फोर थाउजेंड टू हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, ई की value two into ten to the power five, फिर आई की value five into ten to the power seven. इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हमारा निकल के आ जाएगा point zero zero five three radian, ठीक है। ये हमारे पास दोनों आंसर हो गया, ये वाई मैक्स हो गया, ये थीटा मैक्स हो गया। तो कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चंस जो होते हैं आपके एग्जाम से आते हैं, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि स्क्रीनशॉट हो गया होगा। तो इसी प्रकार के हमने आपको चार क्वेश्चन सॉल्व कराए, ठीक है। तो इसी प्रकार कुछ जो क्वेश्चंस आपके होते हैं एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जनरली जो क्वेश्चंस आते हैं इसी टाइप्स के आते हैं, तो इसी प्रकार इसीलिए हमने आपको ऐसे ही क्वेश्चन बताए हैं जिस प्रकार से आपके क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ, ठीक है, जो है आपका कॉलम एंड स्ट्रट, ठीक है। कॉलम एंड स्ट्रट चैप्टर हम आपका नेक्स्ट वीडियो में शुरू करेंगे। आज के लिए बस इतना रखते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।